Solve for x and y using substitution. अब यहाँ पे हमें एक पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन दिए हुए हैं जिसमें x और y वेरिएबल का यूज़ हुआ है और हमें इन दोनों को एक साथ सॉल्व करना है, यानी कि ऐसे x और y की वैल्यूज़ बतानी है जो कि दोनों को एक साथ सेटिस्फाई करे substitution method का यूज़ करके। अब हर बार तो हमें कोई चिड़िया आके, कोई गोल्डन बर्ड आके तो हमारी मदद करेगी नहीं, तो इसलिए अब हमें खुद ही दिमाग लगाना पड़ेगा। लेकिन जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, जैसा हमें उस गोल्डन बर्ड ने बताया था, उस चिड़िया ने बताया था कि substitution method में हम क्या करते हैं कि पहले हम कोई भी एक दिया हुआ इक्वेशन उठाते हैं, उसको उठा के एक वेरिएबल की वैल्यू दूसरे वेरिएबल के टर्म्स में लिखते हैं और एक बार वो वैल्यू आ जाए तो बचे हुए इक्वेशन में वो वैल्यू डाल के उसे linear equation in one variable बना देते हैं और वो सॉल्व कर देते हैं। तो चलिए, बोलना कुछ ज़्यादा ही हो गया, देखते हैं कि ये बात हम लागू भी कर सकते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को साथ में देखूँ तो यहाँ तो मुझे आधा काम मेरा हो ही चुका है, क्योंकि ये जो सेकेंड इक्वेशन है यहाँ पे y equals to two x minus five, इसमें y की वैल्यू x के टर्म्स में तो ऑलरेडी दे रखी है। तो बस मैं क्या करूँगा, y के इस वैल्यू को यहाँ पे डाल देता हूँ y की जगह, क्योंकि y तो इसके बराबर है और हमको इन दोनों को साथ ही साथ सॉल्व करना है। तो मैं क्या करता हूँ, इस y की वैल्यू को जो x के टर्म्स में लिखी हुई है इस वाले इक्वेशन में डाल सकता हूँ। हालांकि आप उल्टा भी कर सकते हैं, आप चाहें तो थोड़ा और मेहनत करके इस इक्वेशन से किसी भी एक वेरिएबल को किसी भी दूसरे वेरिएबल के टर्म्स में लिख के इस वाले इक्वेशन में डाल सकते हैं। आंसर हमारा सेम आएगा, चेंज नहीं होगा, लेकिन हम अपनी सहूलियत के अनुसार, चूंकि यहाँ पे पहले से ही लिखा हुआ है, तो चलिए इस वैल्यू को हम यहाँ डाल देते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा negative three x minus four times y है, यहाँ पे y की जगह मैं डाल दूंगा टू एक्स माइनस फाइव, और ये हमें दिया हुआ है कि ये नेगेटिव टू के बराबर है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो ये हो जाएगा नेगेटिव थ्री एक्स, अब ये नेगेटिव फोर, ये नेगेटिव फोर जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा टू एक्स पे और नेगेटिव फाइव पे। तो negative four times two x मुझे दे देगा नेगेटिव एट एक्स, और negative four times negative five मुझे दे देगा पॉजिटिव ट्वेंटी, और ये दिया हुआ है नेगेटिव टू के बराबर। अब नेगेटिव थ्री एक्स और negative eight x like terms है, तो इन्हें मैं जोड़ देता हूँ। तो नेगेटिव थ्री और नेगेटिव एट हो जाएगा नेगेटिव इलेवन, तो ये हो जाएंगे negative eleven x plus twenty, तो जो का त्यों आ गया, और ये हो जाएगा बराबर नेगेटिव टू के। अब ये सब इक्वेशन में मुझे तो सिर्फ एक ही वेरिएबल मिला है x, तो वही मैं सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये करने के लिए मैं इधर से नेगेटिव ट्वेंटी हटा देता हूँ, तो इधर से भी नेगेटिव ट्वेंटी हटाना पड़ेगा ताकि मेरी इक्वेशन बैलेंस रहे। तो अब हमें क्या मिल जाएगा, तो ये positive twenty negative twenty cancel हो जाएंगे, इधर सिर्फ नेगेटिव इलेवन एक्स आ जाएगा और इधर आ जाएगा Negative two, negative two minus twenty दोनों हो जाएंगे बराबर नेगेटिव ट्वेंटी टू के। नेगेटिव टू और नेगेटिव ट्वेंटी मुझे नेगेटिव ट्वेंटी टू दे देंगे। अब दोनों साइड, अब दोनों साइड में नेगेटिव इलेवन से डिवाइड कर देता हूँ। तो इधर ऊपर और नीचे जैसे ही मैं नेगेटिव इलेवन से डिवाइड करूंगा ये हट जाएंगे, और इधर ऊपर और नीचे अगर मैं नेगेटिव इलेवन से डिवाइड करूं तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टू। तो यहाँ से मैं कह सकता हूं कि मेरी x की वैल्यू जो है वो टू के बराबर आ गई है, x की वैल्यू टू के बराबर आ गई है। अब y निकालना है तो खैर मुश्किल पार्ट तो हमने कर लिया है, अब आसान पार्ट बाकी है बस। तो कोई भी इक्वेशन आप यहाँ पे ले लीजिए, उसमें x की वैल्यू रख दीजिए और y की वैल्यू निकाल लीजिए। लेकिन यहाँ पे मैं इसमें रखूँगा क्योंकि ये मुझे ज़्यादा आसान दिख रहा है करने में। Y x की टर्म्स में पहले से ही लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास y equals to two times x की जगह मैं डाल देता हूँ टू और माइनस फाइव, तो ये आ जाएगा टू टाइम्स टू हो जाएगा फोर, टू टाइम्स टू हो गया फोर और माइनस फाइव, तो ये वैल्यू मुझे दे देगी नेगेटिव वन, यानी कि y की वैल्यू नेगेटिव वन आ गई। तो ये इसका सॉल्यूशन हो जाएगा, जिसको अगर मैं कोऑर्डिनेट पॉइंट के फॉर्म में लिखूं तो मैं लिख सकता हूं two two comma two comma negative one, यानी कि x और y coordinate हो जाएंगे टू और नेगेटिव वन रिस्पेक्टिवली। जिसका ये मतलब हुआ कि अगर मैं इन दोनों लाइंस को ड्रॉ करता हूँ कोऑर्डिनेट प्लेन में, तो जहाँ पे ये दोनों लाइंस मिलेंगे, जहाँ पे ये दोनों लाइंस इंटरसेक्ट होंगे, वो टू कॉमा नेगेटिव वन होगा, और ये x और y की वैल्यूज इन दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। और आप चाहें तो इसमें ये दोनों वैल्यूज डाल के देख भी सकते हैं। जैसे कि अगर मैं इस पहले इक्वेशन में यहाँ पे, इस वाले इक्वेशन में अगर मैं x की जगह टू डाल दूं तो मुझे मिल जाएगा negative three times two minus four times y की जगह मैं डाल देता हूँ नेगेटिव वन। तो क्या इसकी वैल्यू नेगेटिव टू के बराबर आएगी? तो चलिए देख लेते हैं। तो नेगेटिव थ्री टाइम्स टू हो गया negative six, negative four times negative one हो जाएगा पॉजिटिव फोर। तो ये आ गया नेगेटिव सिक्स प्लस फोर यानी कि नेगेटिव टू के बराबर, जो कि हमारा राइट हैंड साइड है। यानी कि हमारा जो सोल्यूशन मिला वो पहले इक्वेशन को तो सेटिस्फाई कर रहा है। और साथ ही साथ अगर दूसरे इक्वेशन में भी डालें तो two x minus five, two x minus five है यहाँ पे और ये y के बराबर दिया है। तो अगर मैं x की जगह यहाँ पे x की जगह मैं डाल देता हूँ टू, तो two times two minus five क्या हो जाएगा? तो टू टाइम्स टू हो गया फोर, फोर माइनस फाइव हो जाएगा नेगेटिव वन के बराबर, यानी कि ये तो y के ही बराबर है। इस तरीके से हम ये भी चेक कर सकते हैं कि हमारा जो सोल्यूशन आया क्या वो वाकई में सही भी है या नहीं।